नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित और आप देख रहे हैं BB News. Train पटरियों पर अपनी स्पीड से दौड़ रही थी। train की luggage bogie पिछले railway station से सील बंद करके आगे के लिए रवाना की गई थी। उसके ठीक पीछे train का गार्ड भी बैठा हुआ था। जब train रवाना हुई तो luggage bogie का फर्श सही सलामत था। बोगी की छत भी नहीं कटी हुई थी। बोगी के दरवाजे भी ठीक तरह से बंद थे। लेकिन इसके बाद भी चलती train की luggage bogie से एक बाइक गायब हो गई। ये बाइक Mughalsarai station के रास्ते से गायब हुई। हालांकि रेलवे सुरक्षा बल ने कुछ दिन पहले बाइक को बरामद करने का दावा भी किया है। बाइक सिर्फ चलती train से ही चोरी नहीं हुई है, स्टेशन पर बने पार्सल घर से भी एक बाइक चोरी हुई है। इतना ही नहीं, एक साथ घी के 30 कंटेनर भी चोरी हुए हैं, जबकि स्टेशन पर हर वक्त इंडियन रेलवे के पुलिसकर्मी गश्त करते हैं। अब अगर सिर्फ चलती train की बात करें तो Palakkad Division से 2 साइकिल, Bilaspur इलाके में 3 फ्रिज और 21 बंडल इंसानी बाल तक चोरी किए जा चुके हैं। पश्चिम बंगाल इलाके की अगर बात करें तो वहां एक बार में 200 से 500 किलो तक का गुटखा और पान मसाला भी चोरी हो रहा है। RTI के जवाब में रेल मंत्रालय ने चलती train से चोरी होने पर बताया कि रेलों पर पुलिस की व्यवस्था राज्य सरकार का विषय है। चलती train में अपराधों को रोकना और उसकी रिपोर्ट दर्ज करना उनका काम है, लेकिन RPF उनकी मदद भी करते हैं। मंत्रालय के अनुसार 2009 से 2018 तक कुल 4293 मामले चलती train में चोरी के दर्ज किए जा चुके हैं। 21.19 करोड़ का माल हो चुका है चोरी। और चलती train में सबसे ज्यादा चोरी सेंट्रल, नॉर्थ और ईस्ट फ्रंटियर रेलवे जोन में ही हो रही है। वहीं एक और खुलासा करते हुए मंत्रालय ने बताया है कि चलती train में चोरों के निशाने पर सबसे ज्यादा रेडीमेड गारमेंट्स और इलेक्ट्रॉनिक सामान रहते हैं। हाल ही में विभाग में एक RTI दाखिल की गई थी और RTI के माध्यम से जानकारी ली गई है कि चलती train की luggage bogie से कितना सामान चोरी होता है, वहीं रेल स्टेशन पर बने पार्सल घर से कितना सामान चोरी होता है और बीते 10 साल में कितनी रकम का कितना सामान चोरी किया गया और कितना आज तक बरामद हुआ, सामान चुराने वाले कितने लोग पकड़े गए। इतना ही नहीं, RTI में ये जानकारी भी मांगी गई है किस तरह का सामान चोरों के निशाने पर होता है और रेलवे के किस इलाके में चलती train में सबसे ज्यादा सामान चुराया जाता है। तो दोस्तों, इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इसी तरह के न्यूज एंड अपडेट पाने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। धन्यवाद।